नमस्कार दोस्तों, धन्पत राय यानि प्रेमचंद, क्यों हम उनको इतना सम्मान देते हैं? क्योंकि वो समाज के हर वर्ग को, हर प्रकार के व्यक्ती के मनुभावों को, उसकी इच्छाओं को, उसकी पीडाओं को, उसकी खुशियों को, जिस प्रकार से गहराई से समझ जाते थे और उसका उतना ही सजीव चितरन अपनी लेखनी द्वारा आसानी से सहज भाशा में कर उसका सानी हमें नहीं मिलता पूस की रात उन कहानियों में से है जो दर्शाती है कि प्रेम चंद को हिंदी साहित्य का समराठ क्यों कहते हैं पूस अर्थात पॉश यानि दिसंबर जन्वरी का महीना जब सर्दी अपने चरम पर होती है तो आएए सुनते हैं आज की कहानी पू पूस की रात हार में कैसे कटेगी उससे कह दो फसल पर रुपए दे देंगे अभी नहीं हलकू एक शन अनिश्चित दशा में खड़ा रहा पूस सिर पर आ गया कंबल के बिना हार में रात को वह किसी तरह नहीं जा सकता मगर सहना मानेगा नहीं घुडकियां जमावेगा गालियां देगा बला से जाडो मरेंगे बला सिर से टल जाएगी ये सोचता हुआ वह अपना भारी भरकम डील लिये हुए जो उसके नाम को जूट सिद करता था स्त्री के समीप आ गया और खुशामत करके बोला ला दे दे गला तो छूटे कमल के लिए कोई दूसरा उपाय सोचूंगा मुन्नी उसके पास से दूर हट गई और आखे तरेरते हुए बोली कर चुके दूसरा उपाय जरा सुनू कौन उपाय करोगे कोई खेरात दे देगा कमल ना जाने कितनी बाकी है जो किसी तरह चुकने ही नहीं मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते मरमर काम करो उपज हो तो बाकी दे दो चलो चुटी हुई बाकी चुकाने के लिए ही तो हमारा जनम हुआ है पेट के लिए मजूरी करो ऐसी खेती में बाज आए मैं रुपे ना दूंगी ना दूंगी हलकु उदास होकर बोला तो क्या गाली खाऊं मुन्नी ने तड़प कर कहा गाली क्यों देगा क्या उसका राज है मगर ये कहने के साथ उसकी तनी हुई भौहें धीली पड़ गए हलकु के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था वहां मानो एक भीशन जन्तु की भांती उसे घू रहा था उसने जाकर आले पर से रुपए निकाले और लाकर हलकु के हाथ पर रख दिये फिर बोली तुम छोड़ दो अब की से खेती मजूरी में सुख से एक रोटी खाने को तो मिलेगी किसी की धौस तो न रहेगी अच्छी खेती है मजूरी करके लाओ वह उसी में जोंक दो उस पर से धौस हलकु ने रुपए लिये और इस तरह बाहर चला मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हो उसने मजूरी से एक एक पैसा काट कपट कर तीन रुपए कंबल के लिए जमा किये थे वहाँ आज निकले जा रहे थे एक एक पग के साथ उसका मस्तक अप अपनी दीनता के भार से दबा जा रहा था भाग दो पूस की अंधेरी रात आकाश पर तारे ठिठोरते हुए मालूम होते थे हलकु अपने खेत के किनारे उख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बास के खटोले पर अपनी पुरानी गाढ़े की चादर ओढ़े कांप रहा थ खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा पेट में नूँ डाले सर्दी से कूंकूं कर रहा था दो में से एक को भी नींद ना आती थी हलकु ने घुटनियों को गर्दन में चिपकाते हुए कहा क्यों जबरा चाड़ा लगता है कहता तो था घर में पुवाल पर लेट रहे तो यहां क्या लेने आये थे अब खाओ ठंड मैं क्या करूं जानते थे मैं यहां हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ दोड़े दोड़े आगे आगे चले आए अब रोवनानी के नाम को जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई और अपनी कूकू को दीर्ग बनाता हुआ एक बार जमहाई लेकर चुप हो गया उसकी श्वान बुद्धी ने शायत ताड़ लिया स्वामी को मेरी कूकू से नींद नहीं आ रही है हलकू ने हाथ निकाल कर जबरा की ठंडी पीठ सहलाते हुए कहा कल से मत आना मेरे साथ नहीं तो ठंडे हो जाओगे ये रांड पचुआ ना जाने कहां से बरफ लिये आ रही है उठू फिर एक चिलम भरू किसी तरह रात तो कटे आठ चिलम तो पी चुका ये खेती का मजा है और एक एक भगवान ऐसे पड़े हैं जिनके पास जाड़ा जाए तो गर्मी से घबरा कर भागे मोटे मोटे गड़े लिहाफ कमल मजाल है कि जाड़े का गुजर हो जाए तकदीर की बखुबी है मजूरी हम करें मजा दूसरे लूटें हल्कू उठा और गड़े में से जरा सी आग निकाल कर चिलम भरी जबरा भी उठ बैठा हल्कू ने चिलम पीते हुए कहा पीएगा चिलम जाड़ा तो क्या जाता है जरा मन बहल जाता है जबरा ने उसके मूँ की ओर प्रेम से चलकती हुई आखों से देखा हल्कू आज और जाड़ा खा ले कल से मैं यहां पुआल बिछा दूँगा उसी में घुज कर बैठना तब जाड़ा ना लगेगा जबरा ने अगले पंजे उसकी घुटनियों पर रख दिये और उसके मूँ के पास अपना मूँ ले गया हल्कू को उसकी गर्म सांस लगी चिलम पीकर हल्कू फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ हो अपकी सो जाओंगा पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कमपन होने लगी कभी इस करवट लेटता कभी उस करवट पर जाड़ा किसी पिशाच की भांती उसकी चाती को दबाए हुए था जब किसी तरह न रहा गया तो उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपा कर उसे अपनी गोद में सुला लिया कुट्टे की देह से जाने कैसी दुरगंध आ रही थी पर वह उसे अपनी गोद से चिप्टाई हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों से उसे न मिला था जबरा शायत समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हलकों की पवित्र आत्मा में तो उस कुट्टे के प्रती ग्रिणा की गंध तक न थी अपनी किसी अभिन मित्र या भाई को भी वह इतनी ही ततपरता से गले लगाता वह अपनी दीनता से आहत न था जिसने आज उसे इस दशा को पहुँचा दिया नहीं इस अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब दुआर खोल दिये थे और उसका एक एक अनु प्रकाश से चमक रहा था सहजा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई इस विशेश आत्मियता ने उसमें एक नई स्फूर्ती पैदा कर दी थी जो हवा के ठंडे जोंकों को तुछ समझती थी वह जपटकर उठा और चत्री के बाहर आकर भूंकने लगा हलकू ने उसे कई बार चुमकार कर बुलाया पर वह उसके पास न आया हार में दोड़ दोड़ कर भूंकता रहा एक खण के लिए आभी जाता तो तुरंथ ही फिर दोड़ता करतव्य उसके हृदय में अर्मान की भांती उचल रहा था भाग तीन एक घंटा और गुजर गया रात ने शीत को हवा से धतकाना शुरू किया हलकू उठ बैठा और दोनों घुटनों को चाती से मिला कर सिर को उसमें छिपा लिया फिर भी ठंड कम न हुई ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है धमनियों में रक्त की जगा हिम बह रहा है उसने जुक कर आकाश की ओर देखा अभी कितनी रात बाकी है सबतर्शी अभी आकाश में आधे भी नहीं बढ़े उपर आ जाएंगे तब कहीं सबेरा होगा अभी पहर भर से उपर रात है हलकू के खेट से कोई एक गोली के टप्पे पर आमो का बाग था पत्छड शुरू हो गई थी बाग में पत्तियों का धेड लगा हुआ था हलकू ने सोचा चल कर पत्तियां बटोरू और उन्हें जला कर खूप तापू रात को कोई मुझे पत्तियां बटोरते देखे तो समझे कोई भूत है कौन जानी कोई जानवर ही छिपा बैठा हो मगर अब तो बैठे नहीं रहा जाता उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड लिए और उनका एक जाडू बना कर हाथ में सुलकता हुआ उपला लिए बगीचे की तरफ चला जबरा ने उसे आते देखा तो पास आया और दुम हिलाने लगा हलकु ने कहा अब तो नहीं रहा जाता जबरू चलो बगीचे में पतियां बटोर कर तापें तांठे हो जाएंगे तो फिर आकर सोएंगे अभी तो रात बहुत है जबरा ने कूंकूं करके सहमती प्रकट की और आगे आगे बगीचे की ओर चला बगीचे में खूब अंधेरा चाया हुआ था और अंधकार में निर्दै पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जाता था व्रिक्षों से ओसकी बूंदे टप टप नीचे टपक रही थी एक आएक एक जोंका मेंदी के फूलों की खुश्बू लिये हुए आया हलकू ने कहा कैसी अच्छी महकाई जबरू तुम्हारी नाक में भी सुगंधा रही है जबरा को कहीं जमीन पर एक हड़ी पड़ी मिल गई थी उसे चिचोड रहा था हलकू ने आग जमीन पर रख दी और पतियां बटोरने लगा जरा देर में पतियों का एक धेर लग गया हाथ ठिठुरे जाते थे नंगे पाउं गले जाते थे और वह पतियों का पहाड खड़ा कर रहा था इसी अलाव में वह ठंड को जला कर भस्म कर देगा थोड़ी देर में अलाव जल उठा उसकी लौ उपर वाले व्रिक्षों की पतियों को छू छू कर भागने लगी अंधकार के इस अनंत सागर में ये प्रकाश एक नौका के समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता था हलकू अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था एक शन में उसने दोहर उतार कर बगल में दबा ली दोनों पाउं फैला दिये मानो ठंड को ललकार रहा हो तेरे जी में आए सो कर ठंड की असीम शक्ती पर विजय पाकर वह विजय गर्व को रिदय में छिपाना सकता था उसने जबरा से कहा क्यों जबर अब ठंड नहीं लग रही है जबर ने कूं कूं करके मानो कहा अब क्या ठंड लगती ही रहेगी पहले से ये उपायना सूझा नहीं इतनी ठंड क्यों खाते जबर ने पूँच हिलाई अच्छा आओ इस अलाव को कूद कर पार करें देखें कौन निकल जाता है अगर जल गए बचा तो मैं दवाना करूंगा जबर ने उस अगनी राशी की और कातर नेत्रों से देखा मुन्नी से कल न कह देना नहीं लड़ाई करेगी ये कहता हुआ वह उच्छा और उस अलाव के उपर से साफ निकल गया पहरों में जरा लपट लगी पर वह कोई बात न थी जबरा आग के गिर्द घूम कर उसके पास आग खड़ा हुआ हलकू ने कहा चलो चलो इसकी सही नहीं उपर से कूद कर आओ वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया पत्तियां जल चुकी थी बगीचे में फिर अंधिरा चा गया था राख के नीचे कुछ-कुछ आग बाकी थी जो हवा का जोका आ जाने पर जरा जाग उठती थी पर एक शन में फिर आखें बंद कर लेती थी हलकू ने फिर चादर ओढ़ली और गर्म राख के पास बैठा हुआ एक गीत गुनगुनाने लगा उसके बदन में गर्मी आ गई थी पर जियों जियों शीत बढ़ती जाती थी उसे आलस्य दबाए लेता था जबरा जोर से भूंक कर खेत की और भागा हलकू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक जुन्ड खेत में आया है शायद नील गायों का जुन्ड था उनके कूदने दोडने की आवाजें साफ कान में आ रही थी फिर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में चर रही है उनके चबाने की आवाज चर-चर सुनाई देने लगी उसने दिल में कहा नहीं जबरा के होते कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता नोच ही डाले मुझे भ्रम हो रहा है कहां अब तो कुछ नहीं सुनाई देता मुझे भी कैसा धोखा हुआ उसने जोर से आवाज लगाई जबरा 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 भूंकता रहा उसके पास न आया फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली अब वह अपने को धोखा न दे सका उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था कैसा दंदाया हुआ बैठा था इस जाड़े पाले में खेत में जाना जानवरों के पीछे दोड़ना असह जान पड़ा वह अपनी जगह से न हिला उसने जोर से आवाज लगाई हिलो, हिलो, हिलो जबरा फिर भूंक उठा जानवर खेत चर रहे थे फसल तयार है कैसी अच्छी खेती थी पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश किये डालते हैं हलकू पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला पर एका एक हवा कस ऐसा ठंडा चुबने वाला बिच्छू के डंका सा जोंका लगा कि वह फिर बुझते हुए अलाव के पास आ बैठा और राख को कुरेद कर अपनी ठंडी देह को गर्माने लगा जबरा अपना गला फार डालता था नील गाए खेद का सफाया किये डालती थी और हलकू गर्म राख के पास शांत बैठा हुआ था अकर्मन्यता ने रसियों की भांती उसे चारों तरफ से जकड रखा था उसी राख के पास गर्म जमीन पर वह चादर ओड़ कर सो गया सवेरे जब उसकी नींद खुली तब चारों तरफ धूप फैल गई थी और मुन्य कह रही थी क्या आज सोते ही रहोगे तुम यहां आकर रम गए और उधर सारा खेद चौपट हो गया हलकू ने उठकर कहा क्या तु खेद से होकर आ रही है मुन्य बोली हां सारे खेद का सत्या नाश हो गया भला ऐसा ही कोई सोता है तुम्हारे मड़या डालने से क्या हुआ हलकू ने बहाना किया मैं मरते मरते बचा तुझे अपने खेद की पड़ी है पेट में ऐसा दरद हुआ कि मैं ही जानता हूँ दोनों फिर खेद की डान पर आए देखा सारा खेद रौंदा पड़ा हुआ है और जबरा मड़या के नीचे चित लेटा है मानों प्राण ही न हूँ दोनों खेद की दशा देख रहे थे मुन्य के मुख पर उदासी चाई थी पर हलकू प्रसन था मुन्य ने चिन्तित होकर कहा अब मजूरी करके माल गुजारी भड़नी पड़ेगी हलकू ने प्रसन मुख से कहा रात की ठंड में यहां सोना तो न पड़ेगा श्रोताओं अभी आप सुन रहे थे महान लेखक प्रीमचंद की लिखी एक कहानी पूस की रात उमीद है यह कहानिया आपको पसंद आ रही होंगी मेरे चानल पर आने के लिए और इन कहानियों को सुनने के लिए धन्यवाद